हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Villagers concept में। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है, देखिए यह kiran publication के द्वारा जो सामान्य अध्ययन का नया बुक लॉन्च किया गया है, जिसमें कि टोटल 6300 प्लस MCQs दिया हुआ है और वो भी चैप्टर वाइज। तो फ्रेंड्स अभी अब हम लोग जो है देखिए हिस्ट्री जो चैप्टर दिया हुआ है हिस्ट्री, उसमें से भारत का इतिहास जो टॉपिक दिया हुआ है, भारत का इतिहास, इसमें देखिए भारत के इतिहास का जो है इसको तीन भाग में डिवाइड किया हुआ है। पहला प्राचीन भारत का इतिहास है, ठीक है, उसके बाद दूसरा मध्यकालीन भारत का इतिहास और तीसरा जो है आधुनिक भारत का इतिहास। तो प्राचीन भारत का इतिहास, ठीक है, प्राचीन भारत का इतिहास और मध्यकालीन भारत का इतिहास, तो इसमें इस दोनों टॉपिक से जितना भी MCQs था वो सारे जो हम लोग कवर कर चुके हैं। और आज के वीडियो में हम लोग देखने जा रहे हैं आधुनिक भारत के इतिहास से, ठीक है, आधुनिक भारत के इतिहास से जितना भी क्वेश्चन जो है इस क्वेश्चन को हम लोग कवर करेंगे। तो देखिए इसमें टोटल हम लोग एक से लेके 100 तक के क्वेश्चन जो है पहले ही कवर कर चुके हैं और आज के वीडियो में हम लोग देखने जा रहे हैं इसका क्वेश्चन नंबर 101 से लेके 200 तक के MCQs को कवर करेंगे। तो आइए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज का सेशन। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए विजिट करेंगे तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में बेल आइकन होगा उसको प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और अगर आप लोगों को इसका पीडीएफ चाहिए तो हमारे Telegram channel से जुड़ जाइए, वहां से इसका पीडीएफ भी आप लोगों को रिवीजन के लिए मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज का सेशन और देखते हैं इसका पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो यहाँ पे दिया हुआ है 101 नंबर क्वेश्चन, देखिए कह रहा है इसमें कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी। सही आंसर हो जाएगा देखिए इसका ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, एनी बेसेंट जो है यह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी, ठीक है, ऑप्शन नंबर दो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है इसमें कि सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की थी। तो देखिए इसका सही आंसर है गोपाल कृष्ण गोखले, इन्हीं के द्वारा सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना करी गई थी। ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए फ्रेंड्स कह रहा है इसमें कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय एक्ट 1915 से बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना का मार्ग प्रशस्त हुआ, इसके संस्थापक कौन थे? इसके संस्थापक कौन थे? तो देखिए यह पंडित मदन मोहन मालवीय जो है इन्हीं के द्वारा बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना करी गई थी। तो ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए कह रहा है इसमें कि गोवा से पूर्व पुर्तगालियों की भारत में कौन सी राजधानी थी? तो देखिए इसका सही आंसर है कोचीन। कोचीन जो है गोवा से पूर्व पुर्तगालियों की राजधानी थी। तो ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट है, अंग्रेजों ने बहादुर शाह द्वितीय को देश से निकालकर कहाँ भेज दिया? देश से निकालकर कहाँ भेज दिया था? तो देखिए इनको रंगून भेज दिया था, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक होगा इसका सही आंसर। अब अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है कि अभिज्ञानम शाकुंतलम का प्रथम अंग्रेजी अनुवाद किसने किया था? तो देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा, ठीक है, जॉन निकोलसन। उसके बाद अगला क्वेश्चन देख लेंगे यहाँ पे। देखिए अगला क्वेश्चन जो दिया हुआ है फ्रेंड्स, देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि अंग्रेजों के भारत में राज्यकाल में आखिर से एक पूर्व वायसराय कौन था? तो देखिए वह हो जाएगा यहाँ पे वाइबेल, ठीक है, ऑप्शन नंबर दो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर होगा। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 108 हो जाएगा।
और देखिए फ्रेंड्स, कह रहा है इस क्वेश्चन में यहाँ पे कि चंपा चंपारण सत्याग्रह का आरंभ कब हुआ था? तो यह हुआ था 1917 ईस्वी में, ठीक है, 1917 ईस्वी में हुआ था। अब अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए अगला क्वेश्चन जो दिया हुआ है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 109 कह रहा है इसमें कि नेशनल हेराल्ड समाचार पत्र किसने प्रारंभ किया था? तो यह प्रारंभ किया था जवाहरलाल नेहरू ने। ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा सही। अब देख लीजिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए कह रहा है इसमें कि जालियांवाला बाग कहाँ पर है? जालियांवाला बाग कहाँ पर है? तो देखिए यह अमृतसर में है, पंजाब के अमृतसर में। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है इसमें कि महामना के नाम से किसे जाना जाता है? तो देखिए महामना के नाम से पंडित मदन मोहन मालवीय को जाना जाता है। मालवीय यहाँ पे सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 112। देखिए फ्रेंड्स कह रहा है इसमें कि स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की थी? स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो इसकी स्थापना जो है मोतीलाल नेहरू ने किया था। ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है कि भारत के किस गवर्नर जनरल ने विलय के सिद्धांत की नीति शुरू की थी? तो देखिए यह शुरू किया गया था लॉर्ड डलहौजी के द्वारा। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है कि पानीपत का तीसरी लड़ाई कब लड़ी गई थी? पानीपत का जो तीसरी लड़ाई हुआ था वह कब लड़ा गया था? तो यह लड़ा गया था सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही। नेक्स्ट है ब्रह्म समाज की स्थापना कब की गई थी? तो ब्रह्म समाज की जो स्थापना हुई थी वो अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में। ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसमें कह रहा है, इसमें कह रहा है कि अठारह सौ सत्तावन से अठारह सौ उनसठ का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम पुस्तक के लेखक कौन है? इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए इसके लेखक है कार्ल मार्क्स और एफ एंगल्स। ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर होगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 117 हो जाएगा। क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर जो है यहाँ पे देखिए 117 हो जाएगा। और देखिए फ्रेंड्स कह रहा है इसमें कि भारत छोड़ो आंदोलन के समय सबसे अधिक समय तक समानांतर सरकार की स्थापना कहाँ की गई थी? तो देखिए यह किया गया था सतारा में। ऑप्शन नंबर चार जो है इसका राइट आंसर होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए कह रहा है इसमें कि गदर पार्टी की स्थापना कब हुई थी? गदर पार्टी की स्थापना कब हुई थी? सही आंसर है 1913 ईस्वी में। ठीक है, गदर पार्टी की स्थापना जो है अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में 1913 ईस्वी में करी गई थी। ऑप्शन नंबर एक जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट यहाँ पे देखिए कह रहा है स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा मौलाना अबुल कलाम आजाद। मौलाना अबुल कलाम आजाद जो है यह स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री थे। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा इसका सही। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए कह रहा है इसमें कि भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के समय कांग्रेस का नरमपंथी काल किस अवधि को कहा जाता है? किस अवधि को कहा जाता है? तो देखिए वह अवधि अठारह सौ पचासी से लेकर उन्नीस सौ पाँच। ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इसका सही। अब चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। देखिए नेक्स्ट यहाँ पे कह रहा है कि जालियांवाला बाग हत्याकांड की घटना कब घटी थी? तो देखिए फ्रेंड्स यह घटना घटी थी तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही। चलिए नेक्स्ट देख लेंगे। देखिए नेक्स्ट कह रहा है यहाँ पे कि साइमन कमीशन, साइमन कमीशन की रिपोर्ट कब प्रकाशित की गई थी? सही आंसर है 1930 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा इसका सही। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे।
देखिए फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अध्यक्ष कौन थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अध्यक्ष कौन थे? तो वह थे दादा भाई नौरोजी। ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा सही। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। कह रहा है इसमें कि दीनबंधु सार्वजनिक सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो देखिए फ्रेंड्स, यह किया गया था ज्योतिबा फूले के द्वारा। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा इसका सही आंसर। अब अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे। देखिए कह रहा है इसमें कि राष्ट्रीय खिलाफत स्वराज पार्टी की स्थापना कब की गई थी? तो देखिए इसकी स्थापना करी गई थी उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा इसका सही। अब देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान मुस्लिम लीग के द्वारा मुक्ति दिवस कब मनाया गया था? मुक्ति दिवस कब मनाया गया था? तो यह मनाया गया था 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को। ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि ब्रिटिश भारत में बिहार राज्य के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो देखिए वह प्रधानमंत्री थे मोहम्मद यूनुस। ऑप्शन नंबर एक जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 128। देखिए फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि भारत में क्रांतिकारी आंदोलन कहाँ से शुरू हुआ था? भारत में क्रांतिकारी आंदोलन कहाँ से शुरू हुआ था? तो यह शुरू हुआ था महाराष्ट्र से। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा सही। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे एक सौ उनतीस हो जाएगा फ्रेंड्स। और देखिए कह रहा है इसमें कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए फ्रेंड्स, इसकी जो स्थापना हुई थी वह हुई थी अठारह सौ पचासी ईस्वी में। ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, व्यापगत का, व्यापगत का सिद्धांत से कौन संबंधित है? तो देखिए यह संबंधित हो जाएगा यहाँ पे लॉर्ड डलहौजी। ऑप्शन नंबर चार होगा। नेक्स्ट है, भारत का प्रथम वायसराय कौन था? भारत का प्रथम वायसराय कौन था? तो देखिए वह था लॉर्ड कैनिंग। ऑप्शन नंबर चार होगा सही आंसर। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे। देखिए इसमें है कि इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो देखिए फ्रेंड्स, यह नारा दिया था भगत सिंह ने। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा सही। देख लीजिए अगला क्वेश्चन, इसमें कह रहा है कि बक्सर का युद्ध किस किस के बीच में हुआ था? बक्सर का जो युद्ध हुआ था वह किसके किसके बीच में हुआ था? तो यह मीर कासिम और अंग्रेज के बीच में हुआ था। ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए, कह रहा है इसमें भारत में प्रथम सत्याग्रह गांधी जी ने कहाँ शुरू किया था? सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। देखिए चंपारण में 1917 ईस्वी में जो शुरू किया था। ऑप्शन नंबर दो होगा सही। देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इसमें महात्मा गांधी कब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे? तो देखिए उन्होंने 1924 ईस्वी में इसकी अध्यक्षता करी थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की। ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर हो जाएगा। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इसमें कि बंगाल का विभाजन हुआ था। बंगाल का विभाजन कब हुआ था? सही आंसर है 1905 ईस्वी में, लॉर्ड कर्जन के समय में, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर दो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर है। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे एक सौ सैंतीस नंबर क्वेश्चन। देखिए फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि वर्ष अठारह सौ सत्तावन में मेरठ में प्रथम सिपाही विद्रोह की आग किस दिन भड़की थी? तो देखिए सही हो जाएगा, यह 10 मई को भड़की थी। ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर होगा। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए इसमें कह रहा है कि महात्मा गांधी की हत्या नाथूराम गोडसे ने निम्नलिखित में से किस दिन किया था? तो इनकी हत्या जो है हुआ था 30 जनवरी 1948 ईस्वी को। ऑप्शन नंबर चार जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अब देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित में से किसे लोकनायक कहा गया है? किसे लोकनायक कहा गया है? तो जयप्रकाश नारायण को लोकनायक कहा गया है। ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देख लीजिए, इसमें है कि भारत का व्यापारिक संबंध सबसे पहले किस यूरोपीय देश से स्थापित हुए थे? तो सही हो जाएगा देखिए पुर्तगाल से हुआ था। ऑप्शन नंबर एक इसका सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, इसमें है कि अंग्रेजों को सुनहरा फरमान कब प्रदान किया गया था? तो यह प्रदान किया गया था सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में। ऑप्शन नंबर दो होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, इसमें है कि पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार कब किया था? पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार कब किया था? तो देखिए पंद्रह सौ दस ईस्वी में किया था। ऑप्शन नंबर दो होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, देखिए फ्रेंड्स कह रहा है इसमें कि ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में पदार्पण हुआ था कब? तो इनका पदार्पण हुआ था सोलह सौ ईस्वी में। ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए अगला क्वेश्चन जो यहाँ पे दिया हुआ फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 144 कह रहा है कि भारत में संपूर्ण क्रांति का आह्वान किसने किया था? सही आंसर है जयप्रकाश नारायण ने किया था। ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर होगा। देख लीजिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है इसमें कि भारत में भूदान एवं ग्रामदान आंदोलन किसने आरंभ किए थे? तो यह आरंभ किया गया था आचार्य विनोबा भावे के द्वारा। ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है इसमें देखिए इस पे कह रहा है कि महात्मा गांधी ने कौन सी पत्रिका शुरू की? महात्मा गांधी ने कौन सी पत्रिका शुरू की थी? तो इनके द्वारा शुरू किया गया पत्रिका था हरिजन। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए कह रहा है इसमें थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का एनी बेसेंट जो है इन्हीं के द्वारा थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना करी गई थी। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं अब अगला क्वेश्चन, इसमें है कि स्वराज पार्टी की प्रथम सम्मेलन कहाँ पे हुआ था? स्वराज पार्टी की प्रथम सम्मेलन कहाँ पे हुआ था? तो यह हुआ था इलाहाबाद में। ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा सही आंसर। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए, देखिए कह रहा है इसमें किस आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन का नारा दिया था? किस आंदोलन के दौरान? तो यह दिया गया था खिलाफत आंदोलन के दौरान। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा इसका सही आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, देखिए इसमें कह रहा है कि इनमें से कौन अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का परिणाम नहीं है? इनमें से कौन अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का परिणाम नहीं है? तो देखिए दो ऑप्शन पहले पढ़ लीजिए यहाँ पे, ठीक है, दो ऑप्शन देखिए यहाँ पे इधर दिया हुआ है, बाकी का दो ऑप्शन जो है इसका और देख लेंगे। इधर देखिए दो ऑप्शन जो है इसका और दिया हुआ है। और देखिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर यहाँ पे चार हो जाएगा कि इंग्लैंड में जल्द ही कई सुधार लागू हुए, ठीक है, ऑप्शन नंबर चार जो है सही हो जाएगा। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें कह रहा है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो देखिए फ्रेंड्स इसकी जो शुरुआत हुई थी वह हुई थी 1930 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका सही आंसर होगा। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, कह रहा है इसमें कि ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने किस क्षेत्र में सहयोग दिया? किस क्षेत्र में इन्होंने सहयोग दिया था? तो इन्होंने महिला सशक्तिकरण के क्षेत्र में सहयोग दिया था। ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इसका सही। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए इसमें कह रहा है कि इनमें से किसका उपनाम सीमांत गांधी था? सही आंसर है खान अब्दुल गफ्फार खान को जो है सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए फ्रेंड्स इसमें कह रहा है कि पंचशील का प्रतिपादन किस वर्ष में हुआ था? पंचशील का प्रतिपादन जो है वह किस वर्ष में हुआ था? तो यह हुआ था 1955 ईस्वी। ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा।
उसके बाद अगला क्वेश्चन है, जालियांवाला बाग हत्याकांड कब कहाँ हुआ था? तो यह हुआ था अमृतसर में, ऑप्शन नंबर एक होगा। उसके बाद देख लीजिए अगला क्वेश्चन। देखिए फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं का नारा किस घटना का परिणाम है? किस घटना का परिणाम है ये? तो ये बोस्टन टी पार्टी की परिणाम है। ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें है कि गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर होने वाला वर्ष क्या कौन सा है? यानी कि गांधी इरविन जो समझौता हुआ था वह किस वर्ष में हुआ था? तो यह हुआ था उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी। ऑप्शन नंबर दो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एक सौ अंठावन हो जाएगा और इसमें कह रहा है कि गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे? गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे? सही आंसर है 1915 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका सही आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है कि सही सुमेलित है, इनमें से कौन सही सुमेलित है? सही हो जाएगा। देखिए यहाँ पे जो राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ की स्थापना 1925 ईस्वी दिया, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। डॉक्टर हेडगेवार के द्वारा जो है राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ की स्थापना करी गई थी 1925 ईस्वी में, तो ऑप्शन नंबर तीन जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है इसमें कि जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो देखिए यह नारा दिया गया था लाल बहादुर शास्त्री के द्वारा, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट, पंडित जवाहरलाल नेहरू का जन्म किस वर्ष में हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था अठारह सौ उन्यासी ईस्वी में, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, कह रहा है इसमें कि किस ईस्वी में महात्मा गांधी द्वारा दांडी मार्च अभियान छेड़ा गया था? कब छेड़ा गया था ये? तो ये छेड़ा गया था 1930 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर तीन होगा। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यह कथन किसका है? तो यह कथन है लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक का, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा सही। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। इसमें कह रहा है कि ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन में सर्वप्रथम किस भारतीय ने आर्थिक निष्कासन सिद्धांत की भर्त्सना की थी? तो देखिए फ्रेंड्स, यह किया गया था दादा भाई नौरोजी के द्वारा, ऑप्शन नंबर एक जो है इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, इसमें है कि किस ब्रिटिश गवर्नर जनरल ने देश में से सती प्रथा निर्मूल की थी? तो देखिए यह किया गया था लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा, ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए कह रहा है इसमें कि होम रूल लीग आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? तो यह प्रारंभ किया गया था एनी बेसेंट और लोकमान्य तिलक के द्वारा, तो ऑप्शन नंबर चार जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अब देख लीजिए अगला क्वेश्चन। देखिए फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किस आंदोलन में दी गई थी? तो देखिए इनको यह उपाधि दी गई थी बारदोली आंदोलन जो हुआ था उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में, इसी में दिया गया था वहाँ की महिलाओं के द्वारा। ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर होगा। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़सठ हो जाएगा। और देखिए कह रहा है इसमें कि आईसीएस की परीक्षा पास करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो देखिए वह प्रथम भारतीय थे सुरेंद्रनाथ बनर्जी, ऑप्शन नंबर एक जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या कह रहा है। देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन सिक्सटी नाइन हो जाएगा। कह रहा है इसमें कि लोकमान्य तिलक के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? तो देखिए इनमें से क्वेश्चन नंबर दो दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर दो दिया हुआ है कि वह नरमपंथी कांग्रेसी थे। ये कथन जो है बिल्कुल रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि वह नरमपंथी नहीं बल्कि गर्मपंथी कांग्रेसी थे। ऑप्शन नंबर दो जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा।
उसके बाद अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 170 में यहाँ पे कह रहा है कि भारत में सती प्रथा के विरोध में आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? देखिए एक, एक ऑप्शन है रविन्द्रनाथ टैगोर, इसका बाकी का भी ऑप्शन देख लीजिए। देखिए इसका बाकी का भी ऑप्शन जो है इधर यहाँ पे दिया हुआ है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा 170 का, वो ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, राजा राम मोहन राय। ठीक है, राजा राम मोहन राय जो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। देखिए अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित पेशवाओं में से नाना साहेब के रूप में कौन लोकप्रिय था? सही आंसर है बालाजी बाजीराव। ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही। देख लेंगे नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए कह रहा है कि किस ब्रिटिश जनरल ने पोर्टो नोवो में हैदर अली को हराया था? किस ब्रिटिश जनरल ने? तो देखिए सर आयरकूट ने इनको हराया था, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। उसके बाद देख लीजिए अगला क्वेश्चन, देखिए इस पे है कि प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? आत्माराम पांडुरंग इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है इसमें कि ब्रिटिश सम्राट के अधीन नियुक्त भारत का प्रथम वायसराय कौन था? भारत का प्रथम वायसराय कौन था? तो वह था लॉर्ड कैनिंग, ऑप्शन नंबर चार जो है इसका सही आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स। देखिए अगला क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर 175, देखिए इसमें कह रहा है कि ब्रिटिश शासन के अधीन भारतीय गरीबी अर्थ अर्थव्यवस्था पर दादा भाई नौरोजी द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई थी? तो वह पुस्तक थी poverty and un British rule in India, option number तीन हो जाएगा इसका सही आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर देखिए एक सौ छिहत्तर हो जाएगा फ्रेंड्स। देखिए कह रहा है इसमें कि भारत में पुर्तगालियों का पहला गवर्नर कौन था? भारत में पुर्तगालियों का पहला गवर्नर कौन था? सही आंसर है डी अल्मीडा। डी अल्मीडा जो है देखिए यह भारत में पुर्तगालियों का पहला गवर्नर था। ऑप्शन नंबर दो जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए इसमें कह रहा है कि विलियम बेंटिक द्वारा निम्न में से किस सुधारक उपाय को लागू नहीं किया गया था? तो देखिए वह हो जाएगा दासता का अंत, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए इसमें है कि भारत ने दासमिक मुद्रा प्रणाली किस वर्ष शुरू की थी? तो यह शुरू किया गया था उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद नेक्स्ट कह रहा है कि अवध में किसानों का नेतृत्व किसने किया? तो सही आंसर हो जाएगा देखिए बाबा रामचंद्र ने किया था। ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। कह रहा है कि निम्न में से एक सामाजिक सुधारक जो जातीय असमानताओं के खिलाफ लड़े थे वह थे पेरियार रामास्वामी नायकर, ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर होगा। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए कह रहा है इसमें कि ब्रिटिश शासन के दौरान भारतीय हस्तशिल्पों के लक्ष्य का प्रमुख कारण क्या था? सही आंसर हो जाएगा देखिए दोनों हो जाएगा, एक और दो दोनों, यानी कि कम कीमत वाली मशीन बनाया और दो में है भेदभावपूर्ण टैरिफ नीति। तो ऑप्शन नंबर तीन देखिए इस क्वेश्चन का यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है कि राजनीति से धर्म कभी अलग नहीं हो सकता, यह शब्द किसने कहा था? तो यह कहा गया था महात्मा गांधी के द्वारा, ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका सही आंसर होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर एक में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी पार्टी या संगठन डॉक्टर अंबेडकर द्वारा स्थापित नहीं किया गया था? तो देखिए वह हो जाएगा यहाँ पे दलित मुक्ति मोर्चा, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। देखेंगे अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स, देखिए कह रहा है इसमें कि भारत में पहली बार किसने वार्षिक आय को अनुमानित किया था? किसने अनुमानित किया था? तो यह किया था दादा भाई नौरोजी ने। ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए कह रहा है इसमें कि फ्रंटियर गांधी किसे कहा जाता था? फ्रंटियर गांधी किसे कहा जाता था? तो देखिए इस क्वेश्चन का जो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, खान अब्दुल गफ्फार खान को फ्रंटियर गांधी के रूप में भी जाना जाता है। ऑप्शन नंबर दो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखेंगे अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। देखिए इसमें कह रहा है कि निम्न में से कौन सी प्रार्थना समाज की मांग नहीं थी? इनमें से कौन प्रार्थना समाज की मांग नहीं थी? तो देखिए वह हो जाएगा लड़के एवं लड़कियों की विवाह आयु में वृद्धि करना, यह जो है इनकी मांग नहीं थी। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद चलिए अगला देख लीजिए, कह रहा है कि 1926 में नौजवान भारत का सब, नौजवान भारत सभा किसके द्वारा बनाई गई थी? सही आंसर है इस क्वेश्चन का देखिए ऑप्शन नंबर एक भगत सिंह के द्वारा जो है नौजवान भारत सभा की स्थापना करी गई थी। ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए, कह रहा है इसमें राजस्व में रैयतवारी प्रयोग का प्रारंभ किसके द्वारा किया गया? तो यह प्रारंभ किया गया था अलेक्जेंडर रीड के द्वारा। ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे। देखिए फ्रेंड्स कह रहा है इसमें कि गांधी जी ने दांडी यात्रा प्रारंभ की थी। गांधी जी ने दांडी यात्रा प्रारंभ की थी कहाँ से? सही आंसर है साबरमती आश्रम से। ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन नंबर 190 में यहाँ पे दिया हुआ है कि इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो देखिए फ्रेंड्स यह नारा दिया था भगत सिंह ने। ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा सही। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, कह रहा है इसमें कि भारत में कलेक्टर पद का सृजन कब हुआ था? भारत में कलेक्टर पद का सृजन कब हुआ था? तो यह हुआ था सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में। ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा सही। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। इसमें है कि पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठे निम्न में से पराजित हुए थे। सही आंसर हो जाएगा देखिए इस क्वेश्चन का यहाँ पे अफगानी से, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक जो है इसका सही हो जाएगा। देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए कह रहा है इसमें कि सती प्रथा पर निम्नलिखित ने रोक लगाई थी। सती प्रथा पर किसने रोक लगाई थी? सही हो जाएगा देखिए यहाँ पे लॉर्ड विलियम बेंटिक ने। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। कह रहा है भूदान यज्ञ से संबंधित है। भूदान यज्ञ से इनमें से कौन संबंधित है? तो वह है विनोबा भावे। ऑप्शन नंबर तीन होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इसमें कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ पचासी ईस्वी में। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा सही। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इसमें कि विश्व के प्रथम धर्म महासम्मेलन में किस भारतीय ने भाग लिया था? सही आंसर है इसमें स्वामी विवेकानंद ने भाग लिया था। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एक सौ संतानवे हो जाएगा फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे एक सौ संतानवे और इसमें कह रहा है कि निम्न में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा है? तो यह कहा गया है वी डी सावरकर के द्वारा। वी डी सावरकर के द्वारा ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि स्वाधीनता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, किसका कथन है ये? तो देखिए फ्रेंड्स यह कथन है बाल गंगाधर तिलक का। ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर हो जाएगा। अब देख लीजिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि करो या मरो का नारा किसने दिया था? तो यह नारा महात्मा गांधी ने दिया था भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक जो है इसका सही आंसर हो जाएगा।
उसके बाद देख लीजिए अगला क्वेश्चन कह रहा है इसमें कि महात्मा गांधी के अनुसार धर्म का अभिप्राय क्या है? तो देखिए सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर तीन, आत्मज्ञान से। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स, देखिए कह रहा है इसमें कि करो या मरो का नारा किसने दिया था? सही आंसर है, देखिए क्वेश्चन रिपीटेड है, यह महात्मा गांधी नहीं दिया था। ऑप्शन नंबर एक इस, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आइए फ्रेंड्स अब देखते हैं इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। देखिए कह रहा है इसमें किसने कहा था स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है? तो यह कहा गया था बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था आज का सेशन और आज हम लोग देखे हैं हिस्ट्री चैप्टर से जो टॉपिक है आधुनिक भारत का इतिहास, उसी से रिलेटेड जो है लगभग 100 प्लस MCQ जो है आज हम लोग कवर किए हैं। उम्मीद करते हैं कि आज का सेशन भी आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। एक बार कमेंट्स करके जरूर बताइएगा कि आज का सेशन आप लोगों को कैसा लगा, और अगर आप लोगों को इसका पीडीएफ चाहिए तो हमारे Telegram channel से जुड़ जाइए, वहाँ से आप लोग इसका पीडीएफ डाउनलोड करके रिवीजन कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऐसे वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। नेक्स्ट वीडियो में दोबारा फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।